Welcome back to my study channel. Friends, हमारा आज का टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है बिकॉज आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं state government current affairs. Friends, if you are preparing for RRB NTPC exam then this topic is most important for your preparation. Without wasting time let's start. Question number one है, which states CM launched Jal Sathi scheme? तो friends, here the right answer is Odisha. ठीक है, ओडिशा के जो सीएम हैं उन्होंने लॉन्च किया है Jal Sathi scheme. Next question is, Punjab village and small towns act which was invoked during COVID nineteen, यानी कि कोविड नाइन्टीन के टाइम पे जो है जो इनवोक किया गया था for the first time was enacted in which year? तो यहाँ पे राइट आंसर बनता है आपका 1918 में। ये जो एक्ट है जो कि कोविड नाइन्टीन के दौरान जो है हटाया गया, ठीक है, तो ये कब जो है इनेक्ट किया गया था पंजाब में? तो आंसर है 1918। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। Punjab village and small towns act which was invoked during COVID time for the first time was enacted in which year? तो आंसर है 1918। Next question, recently Kaveri water management authority was brought under which institution? तो किस मिनिस्ट्री के अंडर इसको लाया गया है अभी, किसको? कावेरी वाटर मैनेजमेंट अथॉरिटी को। तो आंसर है मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति। फ्रेंड्स, ऐसा है रेलवे में आप देखोगे एग्जाम में कि कुछ एक क्वेश्चंस जो है वो ऐसे होते हैं जो कि जिसको आप कभी एक्सपेक्ट कर ही नहीं सकते कि ये क्वेश्चन भी आ सकते हैं। ठीक है, एक क्वेश्चन जो है आपको इससे पूछ लेंगे, आप कह सकते हो कि यू नो गेम से पूछ लेंगे, तो दूसरा जो है यूएनओ से पूछ लेंगे। ठीक है, so recently Kaveri water management authority was brought under which institution? Answer is ministry of Jal Shakti. Next question, which of the following state या फिर union territory has imposed COVID nineteen cess on petroleum? तो यहाँ पे आंसर है नागालैंड। फ्रेंड्स, ऐसा है सेस का मीनिंग होता है tax on tax, means tax के ऊपर भी टैक्स जो है जब लगाया जाए तो उसे कहते हैं सेस। तो नागालैंड में जो है लगाया गया है सेस कोविड नाइन्टीन के दौरान। यहाँ पे लिखा गया है which of the following state या फिर union territory has imposed COVID nineteen cess on petroleum? ठीक है, तो यहाँ पे आंसर है नागालैंड। तो अभी सो, यहाँ पे लिखा है कि which of the following state या फिर union territory has imposed COVID nineteen cess on petroleum. तो पेट्रोलियम के ऊपर जो टैक्स है उसके ऊपर भी एक टैक्स जो है लगाया है किसने? नागालैंड ने। ठीक है, इम्पोज्ड का मीनिंग होता है थोपना। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट, यानी कि लगाना। अभी चलते हैं आगे। Basava Jayanti was celebrated in which state in April 2020? तो बेसावा जयंती जो है ये सेलिब्रेट किया गया था, जो कि अप्रैल 2020 को सेलिब्रेट किया गया था। कहाँ पे सेलिब्रेट किया गया था? आंसर इज कर्नाटका। ठीक है, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state has launched Jagananna Vidya Deevena? तो यहाँ पे ये जो स्कीम है लॉन्च की है किसने? आंध्र प्रदेश ने। ठीक है जी, which state has launched Jagananna Vidya Deevena? तो यहाँ पे ये स्कीम जो है लॉन्च की है किसने? आंसर है यहाँ पे Andhra Pradesh. Next question, which state government has launched kill corona campaign? Friends ये जो कैंपेन है 15 डेज तक चली, तो कौन सी स्टेट ने ये जो कैंपेन है लॉन्च की? तो यहाँ पे राइट आंसर है आपका मध्य प्रदेश। ठीक है जी, और दूसरा एक चीज़ और है कि एमपी के जो ओरछा और ग्वालियर हैं ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज सिटी जो है उसमें शामिल हो गए हैं। ठीक है, जो यूनेस्को, यूनेस्को है उसने वर्ल्ड हेरिटेज सिटी की जो लिस्ट है उसमें शामिल कर लिया है किसको? ओरछा और ग्वालियर को। ठीक है, next question, which state has launched Godhan Nyay Yojana? तो यहाँ पे आंसर है जो छत्तीसगढ़ स्टेट है उसने लॉन्च किया है गोधन न्याय योजना। फ्रेंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चलते हैं next. Which state government has passed an ordinance providing 75% reservation to local candidates in private sector jobs? Very important question. कौन सी स्टेट ऐसी है जिसने प्राइवेट सेक्टर जॉब्स में 75% जो रिजर्वेशन दे दिया है वहाँ के लोकल रहने वाले लोगों को?
तो यहाँ पे राइट आंसर बनता है आपका हरियाणा। हरियाणा स्टेट जो है एक ऐसी स्टेट है जिसने एक कानून बनाया है कि उसकी स्टेट में जो भी प्राइवेट सेक्टर में जॉब निकलेगी उसमें 75% लोग जो है वो वहाँ के हरियाणा के रहने वाले ही लग सकते हैं। ठीक है, next question, recently Odisha government has launched which of the following scheme to provide economic benefits to the landless farmers. Friends यहाँ पे मैंने बाकी वाले ऑप्शंस नहीं लिखे हैं बिकॉज क्या होता है कि टाइम बहुत ज़्यादा कंज्यूम हो जाता है। तो यहाँ पे recently Odisha government has launched Balram Yojana. ठीक है, बलराम योजना जो है ओडिशा गवर्नमेंट ने लॉन्च की है। किस लिए लॉन्च की है? ये लॉन्च की है to provide economic benefit to the landless farmers. जिन किसानों के पास ज़मीन जो है नहीं है, भूमि नहीं है या फिर बहुत कम है, उनको बेनिफिट पहुंचाने के लिए उन्होंने क्या किया है, ये योजना जो है वो चलाई है। सो इसका नाम क्या है? बलराम योजना। ठीक है, सो फ्रेंड्स ये थे आज के 10 most expected questions for the RRB NTPC exam. Thanks for watching this video friends. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।